हाय गाइस, आज की वीडियो में मैं एक आसान सी ऑयल फ्री सब्ज़ी शेयर कर रही हूँ। तो चलिए इसकी सब्ज़ी बनाते हुए अच्छे से इसे जान भी लेते हैं। इसमें बहुत से ऑर्गेनिक कंपाउंड्स, मिनरल्स और विटामिन्स हैं। प्रोटीन, डाइटरी फाइबर और कार्ब्स भी काफ़ी हैं इसमें। इसमें मौजूद फाइबर ब्लोटिंग, कॉन्स्टिपेशन और क्रैम्प से बचाता है। इसमें एंटीऑक्सीडेंट्स और विटामिन ए और सी है, जिससे आप कैंसर से दूर रहते हैं। इसमें मौजूद फाइबर आपके इंसुलिन और बॉडी के ग्लूकोज को कंट्रोल करता है और इससे डायबिटीज़ भी कंट्रोल में रहती है। इसमें पोटेशियम है, जिससे आपका ब्लड प्रेशर कम होता है और हार्ट ठीक रहता है। बीटा कैरोटीन से आपकी नज़र इम्प्रूव होती है और विटामिन सी से वाइट ब्लड सेल्स बनते हैं और आपका इम्यून सिस्टम ठीक होता है और अनीमिया नहीं होता है क्योंकि इसमें आयरन और कॉपर है। ये थी इनके न्यूट्रिशन के बारे में जानकारी। चलिए जानते हैं कि इनमें कैलोरीज कितनी हैं। ये कैलोरीज में थोड़ी ज़्यादा है, इसलिए लिमिट में खाएं और इसलिए मैं एक ऑयल फ्री रेसिपी दिखा रही हूँ जिससे आपको इसके सारे फ़ायदे मिलेंगे, वो भी एक्स्ट्रा कैलोरीज लिए बिना। मैंने 500 ग्राम अरबी ली है। इसे उबाल के छील लें, फिर छोटे टुकड़ों में काट लें और एक बोल में शिफ्ट कर लें। अब कुछ कटी हुई हरी या लाल मिर्च डालें, फिर एक बारीक कटा प्याज और एक टीस्पून आमचूर पाउडर, एक टीस्पून ज़ीरा पाउडर, एक टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, नमक स्वाद अनुसार, एक टीस्पून Ajwain और एक नींबू का जूस डालें। अब बारीक कटी हुई अदरक भी डाल सकते हैं और आखिर में कटा हुआ धनिया डालें। अब अच्छे से सबको मिला लें और हमारी रेसिपी तैयार है। ये पाँच मिनट में तैयार हो जाती है और ये ऑयल फ्री भी है। आप इसे फ्रिज में रख सकते हैं और ठंडा ही खा सकते हैं। एक्चुअली इसका टेस्ट ठंडा मुझे ज़्यादा अच्छा लगता है। इसे आप मेरी वेट लॉस रोटियों के साथ या ऐसे ही सैलेड के जैसे खाएं। जिन्हें अरबी नहीं अच्छी लगती या कभी ट्राई ही नहीं किया है तो एक बार इसे ज़रूर बनाएं, आपको ज़रूर पसंद आएगी। मुझे ये बहुत पसंद है। मेरी मॉम ये मेरे लिए बनाती हैं। आशा ये रेसिपी और अरबी के बारे में ये इन्फॉर्मेशन आपको पसंद आई हो। चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें और मैं जल्दी मिलूंगी आपको एक नए वीडियो के साथ। तब तक कुछ अरबी लाएं और इस पावरफुल सब्ज़ी को इस टेस्टी तरीके से खाएं। Bye bye.